नमस्कार दोस्तों मैं हो विनूत और आज हम आपको layout tab के paragraph option के अंतरगत, indent और spacing के सभी options की जानकारी दे रहे हैं यदि आपको document के लिए किसी text को right side या left side में थोड़ा सा खिसकाना हो, या किसी paragraph में लिखी lines के बीच space बढ़ाना या गटाना हो, या दो या दो से अधिक paragraph के बीच के space को बढ़ाना या गटाना हो, या फिर mirror indent को use करना हो, यह सब आप इस वीडियो में जानेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, indent option का use करने के लिए हमें कुछ paragraph की ज़रुवत पढ़ेगी, तो उसके लिए मैं यहाँ पर कुछ paragraph इंसेट कर लेता हूँ, इसके लिए हम टाइक करेंगे, जुकल 2, र, A, N, D, R, N लिखेंगे, shift के साथ bracket open और bracket close करके interface करेंगे, तो हमारे सामन यहाँ पर कुछ paragraph इंसेट हो जाएंगे, इसके बाद हम सभी paragraph को यहाँ पर control A करके select कर लेते हैं, और home tab में जाकरके यहाँ से justify कर देते हैं, justify करने से हमारे जो paragraph का sequence है, वो left और right side से, दोनों ही side से equal हो जाएगा, और इसके बाद हम इस paragraph पर click करते हैं, यानि पहले paragraph पर click करन left या right side में adjust करने के लिए use किया जाता है, जैसे अभी आप देखेंगे, यहाँ पर अभी 0 cm में दिखाई दे रहा है, जो हमारे पास अभी space यहाँ पर दिखाई दे रहा है, उसे margin कहा जाता है, margin के अलावा अगर आप extra space को increase या decrease करना चाते हैं, paragraph को left या right side में adjust करना चाते ह है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर indent का use करना होगा, तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर first paragraph पर यहाँ पर click करेंगे, और यहाँ पर indent के left वाले option को हम यहाँ पर increase करेंगे, तो आप देखेंगे हमारा जो paragraph है, वो left side में यहाँ पर automatically adjust होता चला जा रहा है, इसके आप left या right indent का use कर सकते हैं, जैसे माले जी अब हम right side का use करना चाहते हैं, तो right वाले को हम यहाँ पर increase करेंगे, तो आप देखेंगे हमारा जो paragraph है, वो right side में यहाँ पर automatically adjust हो रहा है, तो इस तरीके से आप paragraph के indent का यहाँ पर use कर सकते हैं, सबसे पहले हम इसे वापस से normal कर ल देखेंगे, तो आप देखेंगे, हमारा यह paragraph, second वाला paragraph, normal हो चुका है, उसी तरीके से, इसको भी हम click करके यहाँ पर 1.3 जो हमारा centimeter हमने increase किया है, यहाँ पर भी हम zero type कर गेंगे, यहाँ पर enter कर देखेंगे, तो हमारा paragraph वापस से जैसा था, वैसा हो जाएगा, तो इसे कहत देता हूँ, आप देखेंगे, दोनो paragraph के बीच में, हमें यहाँ पर space दिखाई दे रहा है, यह बैसे कि हमारा 8pt का यहाँ पर space है, after का मतलब इस paragraph के बाद जो भी space होगा, वो यहाँ पर 8pt का होगा, अगर मैं इसको यहाँ पर zero कर देता हूँ, तो आप देखेंगे, space हमारा यहाँ पर खत्म हो जाए गया, तो वापस हमें इसे control Z करते हैं, अब first paragraph पर यहाँ पर क्लिक करके, हम before वाले option को जैसी हैं आप increase करेंगे, तो आप देखेंगे, यह उपर की तरफ से हमें space दे रहा है, यानि paragraph के पहले हमें यह space increase कर रहा है, और इसी तरीके से अगर इस paragraph के बाद हमें space चाहिए, तो हम यहाँ पर यूज करेंगे, आफटर, आफटर को जैसी हम increase करेंगे, तो आप देखेंगे, इस paragraph के बाद यहाँ पर रीचे की तरफ space भड़ता चला जा रहा है, तो इस तरीके से आप paragraph के indent और spacing का यहाँ पर यूज कर सकते हैं, indent और spacing का यूज कर क्लियर कर देता हूँ, जैसे मालीजे हमारे पास जो भी paragraph है, हम यहाँ से चले जाते हैं, on tap पर, और यहाँ पर आपको दिखाए देगा left alignment, हम सबसे पहले यहाँ से थोड़ा सा space कंकीज कर लेते हैं, ताकि हमें paragraph में left और center alignment के बारे में पता चले, तो इस paragraph पर हमें सबसे प paragraph का जो alignment होगा, वो center से start हो जाएगा, इसके बाद अगर आप right side पर click करेंगे, तो आप देखेंगे हमारे paragraph का alignment है, वो right side में आप अरजस्ट हो जाएगा, और उसके बाद अगर आप justify का use करेंगे, तो आप देखेंगे, यहाँ पर paragraph का sequence और यहाँ का paragraph का sequence दोनों equal हो जाएग यहाँ पर gap है, तो जैसे यहाँ पर हमें space दिखाई दे रहा है, तो आप इन सभी alignments का यहाँ पर use कर सकने है, वही same alignment मैं आपको दिखा दू, page layout tap पे, इस setting में भी आपको देखने को मिलता है, अभी हमने recently justify alignment का use किया है, तो यहाँ पर आप देखेंगे justify alignment हमें दिखाई दे तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर हम gaps को खतम कर लेते हैं, जैसे मालेजे gaps को खतम करने के बाद हम इन में सही किसी text को heading में convert कर लेते हैं, जैसे मालेजे हम इसको select किया और यहाँ से हमने cut कर दिया, इसी तरीके से second board में से भी हमने कुछ board को select करके यहाँ से paragraph में heading बना और इस वाले heading को यहाँ पर click करके हम चले जाएंगे वापस से page layout के उसी settings पर और यहाँ पर आप देखेंगे अभी हमारा जो outline level है, वहाँ देखेंगे body text आपको दिखाई दे रहा है, इस पर click करके जैसे यहाँ पर आप level 1 को select करके यहाँ पर इसे ok बटन पर click करेंगे, तो आप देखेंगे आपका पूरा paragraph यहाँ पर आपको वापस से दिखाई दे जाएगा, इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर second option की, तो यहाँ second वाले option पर click करके, अगर हम यहाँ पर इसे level 2 define कर देते हैं, जैसे माले जे हम यहाँ से वापस से body text को select करके, यहाँ प जो हमारा second वाला level था, वो भी इसके अंदर सिमट जाएगा, और जैसे आप इस plus icon पर click करेंगे, और इस वाले plus icon पर click करेंगे, तो आपका सारा paragraph यहाँ पर बापस से आपको show हो जाएगा, तो इस तरीके से आप यहाँ पर collapse का use कर सकते हैं, जैसे कि outline level और collapse का कैसे use किया जा इसके बाद नीचे की तरफ आप देखेंगे, आपको एक और option यहाँ पर दिखाए देगा, indentation का, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर left और right का indent option वही आपके सामने repetition कर रहा है, जो recently अभी मैंने आपको शुरुवात में बताया था, यहाँ पर आप देखेंगे, आपक इस paragraph यहाँ पर insert कर लिया है, अब इस paragraph की मदद से मैं आपको बाकी के options क्लियर करूँगा, तो इसके लिए हम पूरे paragraph को एक बार select कर लेते हैं, control A करके मैंने पूरे matter को एक बार select कर लिया है, layout tab कर जा करके यहाँ पर वापस से उसी settings पर click करेंगे, और यहाँ पर आपको दि inside की अगर मैं बात करूँ, तो inside होता है आपका left side और outside की अगर मैं बात परूँ तो outside होता है आपका right side, जैसे मालीजे mirror indent को मैंने यहाँ पर check mark किया है, check mark करने की बाद यहाँ पर मैं यहाँ से size को increase कर लेता हूँ, मालीजे इससे मैंने 1.5 कर दिया और नीचे से outside मैंने इसक 0.1 cm रखा, इसके बाद हम यहाँ पर नीचे की तरफ poke button पर click करेंगे, ok करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे, हमारे left side का margin space है वो यहाँ पर काफी ज़्यादा increase हो चुका है, नीचे की तरफ अगर हम second page की बात करें, page number 2 की इसके बाद अगर हम page number 2 की बात करें तो आप देखेंगे page number 2 पर, यह जहाँ पर था बिल्कुल वही पर ही adjust है, और इसके बाद अगर हम page number 3 पर जाते हैं तो आप देखेंगे, same उतना है space यहाँ पर आपको दिखाई देगा, जो की page number 1 पर था, अगर आप और next page पर जाते हैं तो आप देखेंगे, 4 number page पर, यहाँ पर आ हमारा जो matter है वो binding करते हैं यहाँ पर दबेना, इस वज़ए से हम इस option का यहाँ पर use करते हैं, इसके बाद हम इसे control Z करके इसे वापस से normal कर लेते हैं, जैसा यह पहले था, next option का use करने के लिए हम सभी matter को select कर लेते हैं, select करने के बाद इस वाले option पर वापस से click करते हैं, औ और यहाँ पर आपको special का option दिखाए देगा, इस पर आप click करेंगे, तो click करने के बाद यहाँ पर drop down में आपको दो option दिखाए देगे, जिसमें सबसे पहला option आपको दिखाए देगा first line का, और दूसरा आपको दिखाए देगा हैंगी का, तो सबसे पहले हम clear करते हैं first line, first line क यहाँ पर सेलेक करके यहाँ पर जितना भी साइज अपने हिसाब से आप रखना चाहें उतना आप यहाँ पर रख सकते हैं मालिजे हमने इसको 1.2 cm रखा और इसके बाद हम इसे यहाँ पर OK पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे सभी paragraph की जो first line है वह यहाँ पर 1.2 cm right side में इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि आपके document में जो आपका first line है वो right side में थोड़ा अजा margin छोड़ करके represent हो तो आप इस option में यहाँ पर use कर सकते हैं हम यहाँ पर ctrl z करके इसको वापस से normal कर लेते हैं और इसके दूसरा option की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर हम वापस से इसी option पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर चला जाएंगे special के hanging option को select करेंगे hanging option को select करने के बाद यहाँ पर आप जो भी size रखना चाहिए अपने इसाप से रख सकते हैं फिलाल इसको by default 1.27 cm ही रहने देते हैं और उसके बाद यहाँ पर हम ok बटन पर क्लिक कर देते हैं यह जो option था यह बिलकुल इसका opposite था यहाँ पर आप देखेंगे जो इसकी first line होगी वो right की बजाए left side में आपको 1.27 cm यहाँ पर आपको देखेंगे यह शिफ्ट हो गई है तो यह option basically first line का बिलकुल opposite था यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जो first line है यहाँ पर right side की बजाए left side में adjust हो गई है 1.27 cm आप paragraph में जहाँ भी देखेंगे paragraph की जो पहली line होगी वो right side की बजाए है यहाँ पर left side में 1.27 cm adjust हो जाएगी तो इस तरीके से आप यहाँ पर hanging और first line यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद हम इसे वापस नम रहने देते हैं नम रहने के बाद हम यहाँ पर line spacing की तो यहाँ पर line spacing के drop down पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाए देगा सबसे पहले option single single को जैसी आप यहाँ पर select करेंगे single का मतलब आपको यह single line का space generate करके देगा इसको select करके जैसी यहाँ पर ok button पर आप click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जितना भी paragraph था वो single line space में यहाँ पर adjust हो जाएगा इसी तरीके से अगर हम इसके दूसरे option की बात करें तो दूसरे option आपको दिखाई देगा 1.5 line का space इस पर जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो भी document होगा वो 1.5 lines का यहाँ पर space generate करके देगा यहाँ पर ok button पर जैसे हमें आपको डिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर 1.5 line का यहाँ पर आपके सामने space दिखाई देगा इसके बाद अगर मैं आपर तीसरे option की बात करें तो हम वापा से उसी option पर click करते हैं और तीसरे option आपको दिखाई देगा double line का इसको अगर आप click करेंगे तो आपके line के बीच में आप डबल line का space आपको दिखाई देगा तो मैं इसको भी आपको दिखा देता हूँ जैसे यहाँ पर ok button पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर paragraph के हर एक line में double line का space आपको दिखाई दे रहा है इसको increase या फिर decrease कर सकते हैं और यहाँ पर जैसी आप OK बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे उसी के हिसाब से आपका जो document है वो यहाँ पर अपने आप उस size को adjust कर लेगा इसके बाद आप देखेंगे आप नेक्स option आपका exactly exactly पर अगर आप click करके यहाँ पर OK करेंगे तो by default इसका जितना size होना चाहिए by default आपको 12pt का ही size generate करके देगा इसे OK बटन पर click करिए तो आप देखेंगे इसका जो normal size होना चाहिए यह उतना ही size आपको यहाँ पर represent करके देगा इसके नीचे की तरफ अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारा एक और option आपके सामने दिखाए देगा multiple का तो multiple option को select करके आप यहाँ पर जितनी भी line का space देना चाहिए जैसे भी यहाँ पर 3 line का space है यहाँ पर आप customize करके इसको represent करा सकते है इसके बाद हम next option की बात करते हैं तो document को पूरा select कर लेते हैं select करने के बाद इस option पर वापस से click करेंगे click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा don't add space between paragraph of the same style मतलब इसका मतलब यह है कि आप यहाँ पर देखेंगे हमारा पहला paragraph और यहाँ पर हमारा दूसरा paragraph आपको दिखाई दे रहा है इसके बीच में जो भी space हमें दिखाई दे रहा है मैं से space को यहाँ पर खतम करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं इस option का यहाँ पर use करूँगा पूरे method और एक साथ यहाँ पर select करूँगा control A से इसको select करने के बाद यहाँ पर इसी option को select करने के बाद इस वाले option पर tick mark करूँगा और tick करने के बाद यहाँ नीचे मैं OK बटन पर click करूँगा जैसी यहाँ पर मैं OK बटन पर click करूँगा तो आप देखेंगे हमारे paragraph के बीच का जो भी space था वो यहाँ पर finish हो चुका है याँ आप paragraph के बीच में space नहीं देना चाहतें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे किसी भी paragraph के बीच में कोई भी space आपको देखाई नहीं देगा तो इस तरीके से आप इसके सभी options का यहाँ पर use कर सकते हैं आज हम आपको layout tab के paragraph option के अंतरगत line and page break के सभी option की जानकारी दे रहे हैं जब भी हम Microsoft Word में काफी सारा data input करते हैं तो हमारा data काफी सारे pageों में split out हो जाता है ऐसे situation में हम pagination की सहायता से अपने सभी paragraph को adjust कर सकते हैं आईए देखते हैं कैसे पिछली video में हमने page layout के indent और spacing option के बारे में आपको बताया था इस video में paragraph setting के line and page break option के बारे में बात करेंगे आप यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर pagination का एक option आपको दिखाई देगा जिसमें आपको चार option यहाँ पर दिखाई दे हम एक किक करके इन सभी चार option को clear करेंगे और साथ ही formatting expectation का भी हम यहाँ पर use सिखेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं video orphan control की कि इसका किस तरीके से use किया जाता है आप देखेंगे उदारण के लिए हमने यहाँ पर एक data input किया हुआ है और इस data को input करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे पहला example हमने यहाँ पर लिया है कि जैसे माल लीजे कि आपके पास कुछ ऐसा data है जिसमें आपका paragraph का पहला word page number 1 पर रहे गया है बाकी के जितने भी paragraph की lines हैं वो page number 2 पर यहाँ पर दिखाई दे रही है अब अब यह चाहते हैं कि जो भी हमारा page number 1 पर paragraph की line यहाँ पर रहे गई है उस वाले paragraph को मैं नीचे की तरफ adjust करना चाहता हूँ तो उसके लिए हम यहाँ पर विडियो का यूज करेंगे इसके बाद अगर हम बात करते हैं orphan control की तो नीचे की तरफ आप देखेंगे हमने इसके लिए भी एक example यहाँ पर तयार किया हुआ है अब यहाँ पर orphan किस थरीके से काम करता है जैसे आप यहाँ पर देखेंगे हमारे पास page नमबर दो पे काफी सारे paragraph हैं जैसे माली जे हमने 5 लाइन यहाँ पर लिखे हुई है और page नमबर 3 पर हमारे पास यहाँ पर एक line है अब इस वाली line को अगर मैं page नमबर 2 पर adjust करने की कोशिश करूँगा तो यह adjust नहीं होगी क्योंकि अगर यहाँ पर space हो ता तो यह by default अपने आपी यहाँ पर adjust हो जाती अब इस situation हैं हमें क्या करना होगा हम यहाँ पर orphan control का यहाँ पर use करेंगे जिसकी साहिता से हम इस paragraph की एक line को page नमबर 3 पर shift कर देंगे जिससे हमारा data यहाँ पर बुरा दिखाई नहीं देगा तो यह दोनों ही काम आपके एक ही option की साहिता से हो जाएंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर video orphan control की यहाँ पर आपको video orphan control का use करने के लिए सबसे पहले paragraph की किसी भी line पर यहाँ पर आपको click करना होगा click करने के बाद आप layout टैब में यहाँ पर paragraph setting पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको video orphan control का एक option आपको दिखाई देगा इस पर जैसे आप click करेंगे तो इसके लिए हम वापस से data को control Z करके जैसा था वैसा ही बना देते है नीचे की तरफ जाएंगे तो नीचे की तरफ जाने के बाद यहाँ पर आपको paragraph के इसी भी word पर click कर देना है कहीं पर भी आपको click करके सीधिय उसी setting पर वापस से जाना है और फिर से उसी option को select करके यहाँ पर जैसे आप OK बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ की एक line हमारे page number 3 पर shift हो गई है तो इस तरीके से आपका data जो है वो odd दिखाई नहीं देगा तो इस तरीके से आप video orphan control का यहाँ पर use कर सकते हैं नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे हमने यहाँ पर दूसरा option यहाँ पर लिखा हुआ है keep with next का अब keep with next का किस तरीके से use किया जाता है तो इसके लिए आप देखेंगे हमारा जो document है वो कुछ इस तरीके का है आपको वापस से page layout के उसी setting पर जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर दूसरा option दिखाई देगा keep with next का इसको आपको टिक कर देना है इस पर टिक करने के बाद video orphan control को आप यहाँ से अटा दीजे हटाने के बाद आप यहाँ से जैसी OK बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो heading था वो यहाँ पर page number 3 से अट करके page number 4 पर यहाँ पर shift हो चुका है तो इस तरीके से आप इस option का भी use कर सकते हैं हम वापा से कंडोल Z करते हैं और next option की और बढ़ते हैं नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर भी हमने इसका एक example यहाँ पर create किया हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा next option है वो है keep line together अब इसका किस तरीके से यूज किया जाता है आप यहाँ पर देखेंगे इसका भी example हमने बना रखा है paragraph को highlight करके माल लिजए कि हमारे पास page number 4 पर 4 line है और page number 5 पर यहाँ पर 5 line है अब basically मैं यह चाहता हूँ कि हमारे page number 4 पर जो भी paragraph है यह चारो paragraph हमारे page number 5 पर यहाँ पर shift हो जाए अब आप कहेंगे कि यह काम हमारा पहला option भी कर सकता है video orphan control तो हमें इस option की क्या जूरत पड़ी basically आपको मैं clear कर दूँ कि video orphan control तभी काम करता है जब आपके पास उपर सिर्फ एक line बची हो और नीचे आपके paragraphs हो या फिर उपर आपके पास paragraph हो और नीचे आपके पास take line बची हो इन दोनों ही situation में video orphan control काम करता है अगर आप यहाँ पर video orphan control काई यहाँ पर use करेंगे तो इसका कोई भी effect इसके उपर नहीं पड़ेगा मैं आपको practical तरीके से दिखा देता हूँ malages पर हैंने क्लिक किया यहाँ video orphan control पर हमारे पास पहले से ही ठीक है इसको जैसे हमें okay बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इसका कोई भी effect इसके उपर नहीं पड़ा क्योंकि यह basically एक line पर काम करता है यानि उपर की तरफ अगर आपके पास एक line बची हो और नीचे की तरफ आपके पूरा paragraph हो तो यह count करेगा और या तो ऊपर की तरफ आपके पास काफी सारे paragraph हो नीचे की तरफ आपके पास एक line बची हो तो उस situation में यह काम करता है तो अब इसको किस तरीके से हमें adjust करना है उसके लिए हमें इस paragraph में से कहीं पर भी click कर देना है click करने के बाद उसी setting पर हमें वापस से click करना है और यहाँ पर आप देखेंगे आपके पास जो next option आपको दिखाई देगा वो है keep line together इसको आपको tick करना है इसको आपको tick करने के बाद नीचे की तरफ आपको दिखाई देगा okay का एक option जैसी आप okay बटन पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपका वो पूरा का पूरा paragraph हमारे page number 4 से shift हो गया page number 5 पे तो इस तरीके से आप इस option का भी use कर सकते है अब इसके बाद जो हमारा next option बचा है वो है page break before का माली जी मैं यह चाहता हूँ कि मैं यहाँ से page break करना चाहता हूँ यानि मैं चाहता हूँ कि यहाँ से जो भी मेरा document है वो next page पर shift हो जाए यहाँ पर कोई भी data type ना हो माली जी हमारे पास बहुत सारे pages है और अब मैं इस वाले page को blank रखना चाहता हूँ और इसके बाद जो यह data है मेरा इस पूरे के पूरे data को मैं next page पर shift करना चाहता हूँ तो इसके लिए हम यहाँ पर page break before का यहाँ पर use करेंगे इसके लिए आपको same यहाँ पर click करके रखना है और उसके बाद उसी setting पर वापस से click करना है और यहाँ पर आपको page break before का एक option दिखाए देगा इस पर आपको tick करना है इस पर tick करने के बाद यहाँ पर आपको ok बटन पर click कर देना है जैसे मालीजे हम यहाँ पर व्यू पर चले जाते हैं और व्यू पर जाने के बाद यहाँ पर multiple page का option आएगा इस पर हम टेक कर देते हैं इस पर click करने के बाद आप देखेंगे हमारे पास काफ़ी सारे pages का views आप के सामने represent हो जाएगा और उसके बाद मैं इस data को अगर यहाँ से cut करके इस page पर shift करने की कोशिश करूँगा मालीजे मैंने यहाँ पर इसको select किया और यहाँ से control x करके इसको cut कर दिया cut करने के बाद page number 5 पर ला करके इसको जैसी हम यहाँ पर paste करेंगे तो आप देखेंगे यह इसके बज़ा यहाँ पर paste होने के बज़ा यह shift होगा हमारे वापस से page number 6 पर यानि कि यह data हमारा वापस से इसके ओपर adjust नहीं होगा क्योंकि हमने page break before का use कर दिया यानि यहाँ से हमारा जो page है वो break हो चुका है यहाँ पर अगर आप enter करके कुछ भी type करने की यहाँ से कोशिश करेंगे तो आप type कर सकते हैं लिए जो हमारा पुराना data होगा अगर आप उसको यहाँ पर adjust करने की कोशिश करेंगे तो वो यहाँ पर adjust बिल्कुल भी नहीं होगा तो इस तरीके से आप इन सभी option का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं next option की तो next option के लिए हम वापस से उसी setting पर जाते हैं अब यहाँ पर देखेंगे हमारा जो next option है वह है formatting expectation और इसमें आपको सबसे पहला option दिखाए देगा surprise line numbers का अब इसका किस तरीके से use किया जाता है तो इसके लिए सबसे पहले हमें पूरे document में line number insert करना पड़ेगा line number को insert करने के लिए आपको जाना है यापर layout tab पर और यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा line numbers का इसमें आपको एक option दिखाए देगा continuous का इन सबी option के बारे में मैंने एक detail वीडियो बनाई हुई है आप आई बटन पर जाकर के वहाँ से इसे देख सकते हैं तो यहाँ पर हमें continuous पर क्लिक करना है जैसे हम continuous पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जितने भी हमारे पास paragraph में lines हैं उन सभी paragraph के आगे एक number generate हो गया आप देखेंगे एक, दो, तीन, चार से लेकर के लिए लास्त हमने जितनी भी line से आप insert की है उन सभी के आगे page number आपके सामने represent हो अब बिसकली मैं ये चाहता हूँ कि जो भी हमारी line numbers हैं हमाने जिए एक, दो, तीन के बाद यहां से 4 और 5, 6 को मैं यहां से 8 आना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ तीन के बाद हमारा जो 4 number हो यहां 7 की जगा से start हो तो उसके लिए हम इस option का use कर सकते हैं हम यह चाहता है कि हमारे इस वाले paragraph में कोई भी line number represent ना हो तो इसके लिए आपको उसी setting पर वापस से जाना है यहां से line and page break option को select करना है और यहां पर आपको formatting expectation के अंदर आपको option दिखाई देगा suppressed line numbers का इसको आपको tick कर देना है इस पर tick करने के बाद यहां नीचे जैसे आप OK बटन पर click करेंगी तो इसके बाद आप देखेंगे paragraph first में आप देखेंगे 123 का number है हमारे पास उसके बाद दूसरे paragraph को इसने छोड़ दिया है तीसरे paragraph से आपका line number यहां पर start हो चुका है 4567 करके तो आपके इस paragraph से line number यहां से हट चुका है तो इस option का इस तरीके से use किया जाता है इसके बाद बात करते हैं हम next option की तो next option को use करने के लिए हम सबसे पहले line numbers को यहां से आठालेते हैं तो उसी setting पर वापस जाएंगे और यहां पर आपको एक option दिखाई देगा don't hyphenate अब hyphenate का किस तरीके से use किया जाता है जैसे माल लिजे हमारे पास यह document है इस पुले document को हम control A करके select करते हैं और home tab से जाकरके इसको यहां से justify करते हैं justify करने के बाद आप देखेंगे हमारे जो document का sequence है वो left side से भी equal हो गया और right side से भी यहां पे equal हो गया अब hyphenation basically होता क्या है कि जैसे माल लिजे हमने कोई भी paragraph यहां पे type किया और paragraph को type करने के बाद हमारा कोई word right side में adjust नहीं हो पाता तो इसके लिए यहां पर एक hyphen का निशान लग करके बाकी letter का जो word होता है वो यहां नीचे लिख दिया जाता है तो इसको कहता है hyphenate जैसे माल लिजे अभी आप इस document में अगर आप देखेंगे तो यहां पर कहीं पर भी hyphenate का यहां पर use नहीं हुआ है तो इसके लिए हम सभी document को एक बार select करते हैं select करने के बाद layout टैप पे वापस से जाते हैं और यहां पर आपको एक option दिखाए देगा hyphenation का इस पर आपको click करना है और यहां पर आपको automatic पर click कर देना है इसके बारे में भी मैंने detail वीडियो बनाई दिए है आप उसको भी i button पर जाकर की check out कर सकते हैं इसके बाद हम अपने paragraph पर आ जाते हैं और यहां पर check करते हैं कि क्या कहीं पर hyphenate का यहां पर use हुआ है आप देखेंगे की आपका यहां पर है उसके बाद यहां पर hyphen का निशान है और उसके बाद word आपका यहां पर नीचे की तरफ आ गया अब माल लिचे पूरे document को select करके हम इसके size को increase or decrease करेंगे तो आप देखेंगे इस document में काफी जगा पर hyphenate का यहां पर use हो जाएगा जैसे हम बात करें यहां पर design की यहां पर आप देखेंगे DE आपका यहां पर दिखाए दे रहा है और sign आपका यहां पर दिखाए दे रहा है और वापस से आप चाहे तो home tap पर भी आप paragraph वाली setting पर click करेंगे तो वापस से आपका यही option खुल जाएगा और यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर don't hyphenate को select करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर जो हमारा hyphenate लगा हुआ है design का यह hyphenation यहाँ से हट जाएगा तो हम जैसे यहाँ पर okay button पर click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर click के बाद सीधे design जो था वो word यहाँ पर आपके सामने represent हो गया आपिनेंट का जो निशान था वो यहाँ से remove हो गया और हमारा जो text हा वो नीचे की line में adjust हो गया तो इस तरीके से आप इनके सभी option का यहाँ पर use कर सकते हैं और आज हम आपको layout tab के paragraph option के अंतरगत tabs के सभी options की जानकारी दे रहे हैं अगर आप अपने document को एक manageable document बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको tab setting जरूरानी चाहिए tab setting करने से बहुत सारे फायदे हैं जैसे कि आप tab की setting की मदद से अपने document में आसानी से table बना सकते हैं इसके अलावा बार बार आपको tab button दबाने की ज़रत नहीं है आप tab setting की मदद से एक बार में ही जिस location पर जाना चाहते हैं वहाँ पहुँच सकते हैं इसके अलावा आपके document का sequence भी यहाँ बिल्कुल बराबर रहेगा तो चलिए आए देखते हैं इसे कैसे use करते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like करें, comment करें, share करें, subscribe करें और bell icon को जरूर दबाए तो चलिए वीडियो को शरू करते हैं पिछली वीडियो में मैंने indent spacing को cover किया था और इसके settings पर click करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर indent and spacing और line number page breaks इम दोनों options को भी cover किया था इसके नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको एक option दिखाई देगा tabs का आज हम इस option को यहाँ पर cover करने वाने तो इस option पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारी settings दिखाई देगी तो इनसे भी settings का हम एक एक करके use सीखने वाने है सबसे पहले मैं आपको एक document बना कर दिखा देता हूँ ज़्यादा तर लोग क्या करते हैं जैसे यहाँ पर name type किया name type करने के बाद उन्होंने यहाँ पर father's name type कर दिया ज़्यादा तर लोग यहाँ पर name के आगे space का use करके अपने document को create करते हैं तो यह सब करने की आपको बिल्कुल ज़रुत नहीं है आप tap की की मदद से इसको आसानी से अपनी document को एक अच्छा लूग दे से तो जैसे माल लेजे हमने सारा data यहाँ से delete कर दिया हमारा जो करजर है वो margin के बिल्कुल starting से start होता है और उसके बाद जैसे आप अपने keyword से tap की बटन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यह हमारा tap की जो button है वो 0.5 inches के हिसाब से right side में खिसक जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि आप 0.5 के हिसाब से यह आप इसको adjust कर सके आप मंचाय तरीके से इसको अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं जैसे मालीजे हमने यहाँ पर name लिखा और name लिखने के बाद हम यहाँ पर 4 inches पर click कर देते हैं जैसे हम 4 inches पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारी यहाँ पर tap setting लग चुकी है और जैसे आप अपने keyboard से tap की button press करेंगे तो directly आपका जो cursor है वो यहाँ पर 4 inches पर पहुँच जाएगा एक बार में तो इसके बाद आप यहाँ पर type कर सकते हैं जैसे मालीजे हमने यहाँ पर type कर दिया father's name father's name लिखने के बाद अगर आप और भी tabs का use करना चाते हैं तो यहाँ पर आपको simple जाकर की click करना होगा click करने के बाद tab अपने आप लंज जाएगा आपको अपने keyboard से tap की button प्रेस करना है आप एक बार में पहाँ पर पहुँच जाएगे यहाँ पर माल लिजे हमने यहाँ पर type कर दिया cage और age लिखने के बाद जैसे हम यहाँ पर enter press करेंगे तो यहाँ पर आप कोई नाम टाइप कर सकते है जैसे मैं ताईप कर दिया है यहाँ पर mohan mohan लिखने के बाद father's name में मैं आपर type कर देता हूँ like kambal sing father's name लिखने के बाद और इसके बाद मैं आपर age type कर देता हूँ और इसकी बाद आगर आप चाएए तो इसे बहुत ही आसान तरीके से table में convert भी कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है पूरे document को एक साथ select करना है insert tab पर जाना है insert tab पर जाने के बाद आपको यहाँ पर table पर जाना है table के नीचे आपको एक option दिखाई देगा convert text to table इस तरह आपको click करना है जैसे आप इस वाले option पर click करेंगे यहाँ पर आपको एक setting दिखाई देगी convert text to table की और यहाँ पर आपको टैब वाले option को select करके यहाँ पर okay button पर click कर दिए जैसे आप यहाँ पर okay button पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपको पूरा pena document है वो यहाँ पर table में convert हो जाएगा और उसके बाद जैसे आप यहाँ पर tab की button प्रेस करेंगे तो नीचे की तरफ अपने यहाँ पर table बनती चली जाएगी आप यहाँ पर और भी कोई नाम type कर सकते हैं जैसे मैंने type कर दिया यहाँ पर deep bug और उसके बाद आप father's name में भी कुछ भी type कर सकते हैं वापस से type करके आपने एक document को एक attractive look दे सकते हैं तो सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप अपने tab की मदद से कोई भी table आसानी से जड़ेट कर सकते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं इसकी settings की तो सबसे पहले हम पूरे data को यहाँ से clear कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ पर दो number पर एक tab लगा देते हैं ताब लगाने के बाद इस tab पर अगर आप double click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने वही settings open हो जाएगी और इस settings में आप देखेंगे जो tab हमने यहाँ पर use किया था वो tab यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसके अलावा आप चाहें तो इसे manual tab भी यहाँ पर लगा सकते हैं जैसे माल लीजे हम यहाँ पर 4 type करके जैसे यहाँ पर set पर click करेंगे और यहाँ पर ok button पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे चाहर नंबर पर भी यहाँ पर tap लग चुका है और इसके बाद इसके डबल क्लिक करेंगे तो वापस से आप देखेंगे वही settings यहाँ पर फिट से open हो जाएग अब इसके अंदर आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर कुछ alignment दिये गए है जिसमें left, center, right, decimal और बार दिखाई देना और उसके बाद यहाँ पर आपको liter दिखाई देगा जिसमें आप 1, 2, 3, 4 liters आप यहाँ पर use कर सकते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर alignments की कि alignment का आप use किस तरीके से कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ tap set कर लेते हैं जैसे माल लीजे हमने एक tap set किया दो number पर एक tap set किया आपने चार number पर एक tap set कर लेते हम लोग 6 number पर और एक टैप सेट कर लेते हैं आप लोग 8 नमबर पर इस सभी टैप सेट करने के बाद इन सभी टैप को सेट करने के बाद यहां से आप 4 सेंटिमेटर वाले टैप को सेलेक करिए और यहां पर इसे सेंटर अलाइमेंट दे करके यहां पर इसे सेट कर दीजे इसी तरीके से 8 वाले सेंटिमेटर को आप सेलेक करके यहां से इसे decimal value दे करके और यहां पर इसे set कर दीज़े और यहां पर कर दीज़े pocket अब मैं आपको इसका फायदा दिखाता हूँ कि इसका फायदा किस तरीके से होगा तो आप देखेंगे हमने यहां पर tap की setting कर लिए है पहले alignment की अगर हम बात करें तो हमारा left tap का alignment है दूसरे alignment की बात करें तो वहाँ पर center tap alignment है तीसरे tap की अगर हम बात करें तो यह हमारा right tap alignment है और अगर हम चोथे वाले की बात करें तो यह हमारा decimal tap alignment है इन चारों को हम एक एक करके clear करते हैं, अब यहाँ पर जैसे मालिजे, दो number पर आ करके हम यहाँ पर कुछ type कर लेते हैं, जैसे मालिजे, हमने यहाँ पर type किया name, name type करने के बाद जैसे हम tap की button press करेंगे, तो आप देखेंगे हमारा alignment है वो दूसरे point पर पहुंच चुका है, य यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, इसके बाद अगर हम tap की press करेंगे, तो यहाँ पर जो हमारा next alignment है, वो right alignment है, और यहाँ पर अगर हम कुछ type करेंगे, तो आप देखेंगे, यह जो alignment है, यह हमारी text को right side में represent कर रहा है, इसी तरीके से, हम next option की अगर हम बाद करे decimal की, तो जैसे मालेज़े हम यहाँ पर point पर कोई भी value लिखते हैं, जैसे मालेज़े हमने यहाँ पर लिखा 200, और point के बाद हमने कुछ 0 लगा दी, अब इसमें फर्क क्या है, आप देखेंगे, decimal value के अंदर जो हमारा point के बाद जो भी value हमारी represent हो रही है, यानि इस tab के right side में आप लिखाई दे रही है, और बाकी जो value है वो आप देखेंगे, यहाँ पर आपको left side में आपको यह दिखाई दे रही है, इसी तरीके से अगर आप यहाँ पर value को increase भी करते हैं, तो decimal value जो रहेगी, वो इसके right side में represent होगी, और जो value होगी, वो इसके left side में यहाँ पर represent होगी, वही इस तरीके से आप इन चारो उप्शन पर यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं बार उप्शन की कि बार उप्शन का किस तरीके से यूज किया जाता है तो सभी अलाइमेंट को हम यहाँ से क्लियर कर लेते हैं। क्लियर करने के बाद हम यहाँ पर एक alignment set करते हैं जिसे माल लीजे हमने यहाँ पर एक number पर एक alignment set किया एक alignment हमने set कर दे हैं यहाँ पर तीन number पर एक alignment हमने set कर दे हैं यहाँ पर पांच number पर और एक alignment हमने set कर दे हैं यहाँ पर 7 number अब हमें करना क्या है हम वापस से उसी settings पर जा इसको यहाँ पर select करेंगे और यहाँ पर बार को select करके यहाँ पर set कर देंगे और यहाँ पर कर देंगे okay अब इसका फायदा आप देखेंगे क्या है कि जैसे माल नीजे हम यहाँ पर कुछ भी type करते हैं जैसे माल नीजे हमने यहाँ पर type किया name name type करने के बाद जैसे हम tap की button press करेंगे तो आप देखेंगे हमारा जो alignment है वो third number को छोड़ करके यहाँ fifth number पर directly jump कर गया क्योंकि दो चीजों पर हमने bar का यहाँ पर use किया है यानि हमने 3 cm वाले tap पर bar का use किया था और यहाँ पर आप कुछ भी type कर सकते हैं हैं जैसे माली जी हमने यहाँ पर type कर दिया aman और यहाँ पर हमने type कर दिया kamal kamal लिखने के बाद जैसी आप यहाँ पर interface करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर tap की की मदबस से line generate होती चली जा रही है इसकी मदद से भी आप अपने एक document को एक अच्छा look दे सकते हैं एक अच्छा document create कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं next option की तो पूरा का पूरा डेटा हम फिर से यहाँ पे clear कर लेते हैं clear करने के बाद वापस से settings पर जाते हैं वापस से tap settings पर जाते हैं और यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक option दिखाए देगा leader का अब leader option किस तरीके से use किया जाता है मैं उसको आपको clear कर देता हूँ इसको use करने से पहले मैं आपको document create करके दिखाता हूँ जैसे माल लीजिया हम अपने document कोई भी index करते हैं for example हमने something लिखा Serial number लिखने के बाद हमने here रिख पर थाब कर दिया lesson lesson can type करने के भाद हम रहे भाद आपर लिख दिया page number और select करने के बाद हम इया पर 2 number पर click करते हैं और इसके पाद लिख की अब देखेंगा हमारा जो text है वो यहाँ पर दिखाई दे जाएगा इसके बाद आप यहाँ पर page number के लिए कहीं पर भी click कर दीजे और click करने के बाद आप देखेंगे आपका जो page number है वो यहाँ पर align हो गया है अब basically आप लोग normally क्या काम करते हैं यहाँ पर आपयेश आपर हमने one type किया one type करने के बाद यहाँ पर हमने lesson name लिख दिया जैसे मारा जेश आपने लिख दिया यहाँ पर Excel info tag और उसकी बाद हम यहाँ पर dots कर जाएंड कर यूज़ करके यहाँ पर अपने page number को type करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे हमने heading यहाँ पर set कर लिए है यहाँ उसके बाद हम प्लेस करेंगे enter एंटर प्लेस करने के बाद यहाँ पर हम मालीजे वन टाइप कर देते हैं और यहाँ पर हम कोई भी lesson का नाम लिख देते हैं जैसे मालीजे हमने लिख दिया है यहाँ पर excel infotech यहाँ पर select करना है आपको और यहाँ से आपको जो भी format पसंद आता है उसमें से आपको भी format यहाँ पर select कर सकते हैं तो मालीजे हमने third वाला format यहाँ पर select किया और उसके बाद हमने set वाले button पर click करने के बाद जैसे यहाँ पर okay button पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारा tab य यह आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, जैसे माली जै हमने यहाँ पर टाइप कर दिया, Computer Institute, और Computer Institute लिखने के बाद जैसे आप टाइप की बटन प्रेस करेंगे, तो आप देखेंगे आपका जो लीडर है, वो यहाँ पर अपने आप आप आजाएगा, और यहाँ पर आप जो भी पेज नमबर डालना चाहें, आप अपने इसाब से यहाँ पर डाल सकते हैं, तो बहुत आसान तरीके से आप MS Word के अंदर इंडेक्स तैयार कर सकते हैं, बिना किसी मेहनत के टैप सेटिंग की मदद से, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेशेर जरूर कीजेगा, धन्यवाद,